G News India आप सभी देशवासियों से अपील करता है समय समय पर अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएँ, सैनिटाइजर का उपयोग करें, चेहरे पर मास्क अवश्य लगाएँ और संभवतः घरों से बाहर ना निकले, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। आप सुरक्षित, देश सुरक्षित। शहर मुख्यालय से सटे ग्राम पंचायत मव ई बुजुर्ग गाँव में खाना बनाते समय गैस सिलेंडर में लगी आग से मकान में रखा गृहस्थी का सामान पूरी तरह से जलकर राख हो गया। लगभग एक लाख रुपए तक कीमत का सामान हुआ जलकर राख। आपको बता दें, पूरा मामला शहर के ग्राम पंचायत मव ई बुजुर्ग गाँव का है, जहां मंगलवार को दोपहर करीब दो बजे नंदकिशोर पिता रामेश्वर अपने मकान में एचपी गैस सिलेंडर चूल्हे से खाना बना रहा था, तभी रेगुलेटर में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते मकान में रखा सामान, इन्वर्टर, टीवी, एक लाख रुपए नकदी व साउंड कपड़े सहित पासबुक व अन्य जरूरी कागज सहित अन्य घर का सामान जलकर राख हो गया। आग की घटना के बाद मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेड ने वहाँ पहुंचकर पीड़ित को हर संभव मदद का भरोसा दिया।
भैया क्या नाम है आपका?
वीरू।
अच्छा ये बताइए ये घटना क्या हुई है और कितने बजे की घटना है और क्या-क्या सामान जला है यहाँ पर?
ये घटना हुई है कल एक डेढ़ बजे के करीब। रोटी खाना बना रहे थे, दोनों चूल्हे जल रहे थे। एक में रोटी बन रही थी तो दो रोटी बनाई इन्होंने, हमारे छोटे पापा हैं। रोटी बना रहे थे, तीसरी रोटी डाली तो रेगुलेटर में आग लगी थी। तो उन, उन्होंने देखा तो वो अंदर से रूम से लेकर बाहर फेंक दिया सिलेंडर को। इतना इतना तेज़ आग लग गई, कोई अंदर नहीं जा पा रहा था। और फिर सब कोई कहने लगा कि आग लग गई, आग लग गई। फिर सब कोई बाहर चले गए, गाड़ी वाड़ी लेकर चले गए सब कोई बाहर। और फिर वो दो मिनट में फट गया बिल्कुल। फट गया।
अच्छा क्या क्या-क्या सामान जल गया लगभग?
इंनवाटर, कूलर, टीवी, चार पाँच डेग थे और पचास जोड़ी कपड़े रद्दे रद्दे
टीवी पंखा।
लगभग लगभग कितने लाख रुपए तक का लगभग सामान जल गया?
गजाई। लगभग डेढ़ डेढ़ लाख रुपए तक का, डेढ़ लाख का सामान। टीवी फायर ब्रिगेड को फ़ोन किया था, वो
फायर ब्रिगेड को फ़ोन किया था आपने?
फ़ोन आई है।
रोड वो रोड में आई थी, तब तक हमने आग बुझा दी थी।
सब लोग।